अब हम घास के पारिस्थितिक तंत्र की बात करें तो ऐसा पारिस्थितिक तंत्र जहाँ पर सिर्फ घास होगी और ये घास स्थल जो है वो महाद्वीप यदि देखा जाए तो जैसे ऑस्ट्रेलिया है, अर्जेंटीना है, रूस है, साइबेरिया है, वहाँ पर ये ज़्यादा घास स्थल होते हैं, यानी घास के पारिस्थितिक तंत्र होते हैं जहाँ पर वृक्ष नहीं होते हैं, केवल घास होती है, छोटी-छोटी झाड़ियाँ होती हैं। और यहाँ की जो मिट्टी होती है उसमें ह्यूमस की मात्रा ज़्यादा होती है, जिसके कारण ये फसलों के लिए काफ़ी उपजाऊ होते हैं। और यदि हम भारत में देखें तो लगभग आठ प्रतिशत भाग में ये घास स्थल है। अब यहाँ पर यदि हम घास के पारिस्थितिक तंत्र में यदि हम जैविक और अजैविक घटकों की बात करेंगे तो अजैविक घटक तो फिर से वही सेम आ जाएंगे, जैसे आ, मिट्टी है, हवा है, जल है, आ, मिट्टी, जल, हवा, प्रकाश है, वर्षा है वहाँ की। और अकार्बनिक तत्वों की बात करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड है, पानी है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, खनिज लवण है। तो ये जो है अजैविक घटक में आ जाएंगे। अब इन अजैविक घटक से जो है यदि हम जैविक घटक की बात करते हैं, उत्पादक जिसमें बात करते हैं, तो ये उत्पादक क्या करेंगे, जिसमें केवल घास की श्रेणी के ही पौधे आएंगे। तो ये जो है अजैविक घटकों से अब अपने लिए भोजन बनाते हैं, साथ ही दूसरे जीवों के लिए भी भोजन बनाते हैं। तो घास में क्या-क्या आते हैं, शाकीय पौधे आते हैं, झाड़ियाँ आती हैं, वृक्ष नहीं आते हैं। यहाँ बिल्कुल जब आपके लिए, जब ये क्वेश्चन आता है कि घास का पारिस्थितिक तंत्र बनाना है तो आप वृक्षों का मेंशन नहीं करेंगे, वृक्ष का नाम नहीं लिखेंगे, क्योंकि वहाँ पर केवल छोटी-छोटी झाड़ियाँ ही रहेंगी और घासें रहेंगी। तो यहाँ पे कौन-कौन से उत्पादक होते हैं तो उनका नाम हमें याद करना चाहिए और वही लिखना चाहिए। जैसे साइनोडॉन है, स्पोरोबोलस है, डाइकेंथियम है, सिम्पोपोगान है, डिजिटेरिया है। ये घास के प्रकार हैं, उनके नाम हैं और उत्पादक में हम इन्हीं का ही नाम लिख सकते हैं। और यदि उत्पादक की हम बात करते हैं उपभोक्ता की, तो उपभोक्ता में पहले क्या आएगा, प्राथमिक उपभोक्ता। प्राथमिक उपभोक्ता में गाय, घा, भैंस, बकरी, भेड़, हिरण, घोड़े और गधे, ये प्राथमिक उपभोक्ता हैं जो शाकाहारी होते हैं और टोटली जो है वो पौधों के वनस्पतियों, पत्तियों, फलों पर ही निर्भर करता है उनका भोजन। अब यदि सेकेंडरी कंज्यूमर की बात करते हैं, यानी द्वितीयक उपभोक्ता की बात करते हैं, ये मांसाहारी होती हैं जो प्राथमिक उपभोक्ता पर निर्भर करते हैं अपने भोजन के लिए, ऊर्जा के लिए। तो सेकेंडरी में क्या आएगा, ये है सांप है, पक्षी, लोमड़ी है।
भेड़िया। और यदि हम टर्शरी की बात करते हैं यानी तृतीयक उपभोक्ता की बात करते हैं, जो ये सर्वोच्च मांसाहारी होते हैं और द्वितीयक उपभोक्ता पर डिपेंडेंट रहते हैं, तो इसमें आता है बाज और मोर। फिर अभी मैं यहाँ ध्यान दिलाना चाहूँगी कि यहाँ हम शेर नहीं लिख सकते हैं, क्योंकि हम बात क्या कर रहे हैं, घास स्थल की बात कर रहे हैं ना, घास के पारिस्थितिक तंत्र की बात कर रहे हैं, तो यहाँ शेर, चीता, बाघ ये सब नहीं आ सकता। यहाँ का एग्जाम्पल आपका अलग आएगा जो कि बाज या मोर हो सकता है। अब अपघटक की बात करते हैं तो अपघटक भी जैसे मैंने पहले कहा था कि अपघटक भी कॉमन होता है, जो जीवाणु है और फंगस है। तो जीवाणु में हमने जैसे स्ट्रेप्टोमाइसिस नाम या एक्टिनोमाइसिस लिखा था, तो वो दो हम नाम लेके, और फंजाई में है एस्परजिलस वगैरह है, ट्राइकोडर्मा है, तो ये कुछ नाम मेंशन करके हम बता सकते हैं कि ये जो अपघटक होते हैं असल में उनका काम क्या होता है। तो जो भी जैविक घटक हैं यानी कि उपभोक्ता कह लें या उत्पादक हैं, उनके सड़े गले पदार्थ हैं या मृत पदार्थ हैं, उनके जो भी कार्बनिक पदार्थ हैं उनको अकार्बनिक तत्वों में बदलते हैं, यानी कि जैसे कार्बनिक पदार्थ प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, लिपिड वगैरह से जो बॉडी बनती है, स्किन बनती है, उस जो तत्व बने हुए हैं उसको स्वतंत्र करते हैं वातावरण में, ताकि फिर से उनका चक्र चल सके। तो इस तरह से हमने अभी एक घास के पारिस्थितिक तंत्र की बात की, आगे एक और तालाब के पारिस्थितिक तंत्र की बात करेंगे। बच्चों, पिछले पार्ट में हमने घास का पारिस्थितिक तंत्र और वन का पारिस्थितिक तंत्र की बात कर ली थी। वहाँ कौन-कौन से अजैविक घटक और जैविक घटक पाए जाते हैं, उनका आपस में क्या संबंध होता है, इसको हमने देखा था। आज हम जल पारिस्थितिक तंत्र की बात करेंगे, यानी जल वाले स्थल, जैसे जलीय स्थल कौन से होंगे, आप नदी देखते हैं, तालाब है, झील है, झरना है, सागर है, महासागर हैं, तो ये जो है जलीय पारितंत्र हैं। अब इस जलीय पारितंत्र में जैविक और अजैविक घटक निश्चित रूप से जो घास या लैंड वाले जो पारिस्थितिक तंत्र थे या फॉरेस्ट का इकोसिस्टम था, उससे डेफिनेटली ये डिफरेंट होंगे। तो वो डिफरेंसेस क्या है, अंतर क्या है, उसको हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि यदि किसी जल के इकोसिस्टम की हम बात कर रहे हैं तो हम एक उदाहरण लेते हैं तालाब का इकोसिस्टम में क्या-क्या होगा। तो तालाब और यदि झील की हम बात करते हैं, यदि इन दोनों चीज़ों को हम देखें तो क्या अंतर आप देखते हैं। आपको दिखाई देता है कि उसमें जो पानी है वो स्थिर रहता है। अब नदी में आप देखते हो वो बहता रहता है।
तो जो झील और तालाब का पानी जो है स्थिर तो रहता है, लेकिन उसमें अंतर क्या रहता है कि झील जो है बहुत बड़े विस्तृत क्षेत्र में पाई जाती है। कोई झील आपने देखी होगी, जैसे आ, हम कुछ एग्जाम्पल्स की बात करते हैं, जैसे उड़ीसा में है चिल्का झील पाई जाती है, राजस्थान में सांभर झील पाई जाती है, और यदि आपने कहीं कश्मीर घूमने गए होंगे तो वहाँ श्रीनगर में डल झील है और वहाँ पे आपने बोटिंग भी की होगी, उसका आनंद लिया होगा, बहुत मज़ा आता है। तो जब भी आप ऐसे जगह पर जाते हैं तो ज़रूर वहाँ के पर्यावरणीय परिस्थितियों को ज़रूर देखें। वहाँ आप अपने बायोलॉजी सब्जेक्ट को कोरिलेट करें कि यहाँ कौन-कौन से जैविक घटक हैं और अजैविक घटक हैं। तो जब भी हम बाहर जाते हैं या कहीं और भी आप ट्रिप में जाते हैं, टूरिस्ट प्लेस पे जाते हैं, तो ये ज़रूर गौर करिएगा। तो अभी जैसे हम बात कर रहे हैं कि झील की, तो झील जो है बड़े विस्तृत क्षेत्र में पाई जाती है और तालाब आपने आसपास देखा होगा। अगर गांव में रहते हैं तो गांव में भी तालाब रहते हैं, अगर शहर में रहते हैं तो आजकल तालाबों का तो सौंदर्यीकरण किया जा रहा है। रायपुर में आपने देखा होगा बूढ़ा तालाब, वो बहुत अच्छे ढंग से बना दिया गया है ताकि लोग वहाँ आएँ और देखें उस सुंदर स्थल को। या मैरिन ड्राइव आप गए होंगे रायपुर में तो वो भी बहुत बहुत अच्छा तालाब को देखो बहुत सुंदर तरीके से प्रेजेंट किया गया है ताकि लोग वहाँ आएँ, एंजॉय करें, वहाँ का वातावरण का आनंद उठाएं। तो यहाँ पर हम बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं तो बायोलॉजी के हिसाब से यदि हम इसको गौर करेंगे तो ये हमारे स्टडी में हेल्प करता है। तो तालाब जो होता है वो आपको हर जगह मिल जाता है, लेकिन झील नहीं मिलती है। तो तालाब और झील में फ़र्क क्या है, वहाँ का पानी तो स्थिर रहता है, लेकिन तालाब जो है वो कम गहरा होता है और झील जो है वो बहुत गहरी होती है। तो कुछ एग्जाम्पल्स भी हम हमने देख लिए। अब हम बात करते हैं कि इसके जो घटक हैं वो कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले हम इसके अजैविक घटक की बात करते हैं, एबायोटिक कंपोनेंट्स की बात करते हैं। अब चूंकि ये जल का इकोसिस्टम है तो इसका मुख्य भाग क्या होगा, जल होगा, यानी यहाँ का एबायोटिक मुख्य कंपोनेंट जो है वो जल होगा। अब जल में जो है बहुत सारे पदार्थ घुले रहते हैं। अब कौन-कौन से पदार्थ हैं इसको भी गौर कर लेते हैं। जैसे पोटेशियम आप देख रहे हो, कैल्शियम है, मैग्नीशियम है, फास्फोरस है, सोडियम है, जिंक है, अमोनियम है, मॉलिब्डेनम है। ये सब जो है ये पॉजिटिव आयन के रूप में उसमें उपस्थित रहते हैं और निगेटिव आयंस के रूप में भी कुछ उपस्थित रहते हैं, जैसे एच टू पी ओ फोर है, सल्फेट आयन है, क्लोराइड आयन है, ब्रोमाइड आयन है, आयोडीन आयन है। तो ये निगेटिव फॉर्म में ये उपस्थित रहते हैं। इसके साथ इसमें गैसेस भी घुली रहती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड गैस और ऑक्सीजन गैस, क्योंकि आप जानते हैं कि वहाँ पर जैविक घटक भी पाए जाते हैं। जैविक घटक में यदि हम पौधों की बात करें तो उनको कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए और यदि वहाँ जंतुओं की बात करें तो उनको ऑक्सीजन चाहिए। तो ये दोनों गैसें भी जो हैं पानी में घुली रहती हैं। तो ये हमने बात की इसके एबायोटिक घटक की कंपोनेंट्स की। अब बायोटिक घटक कौन से होंगे, बायोटिक कंपोनेंट कौन से होंगे, तो उसको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पर यदि हम पहले बायोटिक घटक की बात करते हैं तो सबसे पहले हम उसमें प्रोड्यूसर की बात करते हैं, यानी उत्पादक की बात करते हैं, जिस पर सारे और अन्य जो जीव हैं वो निर्भर कर रहे हैं। ये ऑटोट्रॉफ हैं और दूसरे जो हैं उस पर निर्भर करेंगे वो हेटरोट्रॉफ हैं। तो प्रोड्यूसर में यदि हम बात करते हैं तो इसके यहाँ मतलब तालाब में या जल के इकोसिस्टम में दो कैटेगरीज में जो है प्रोड्यूसर पाए जाते हैं। एक है मैक्रोफाइट्स हैं और दूसरे हैं फाइटोप्लैंक्टन्स। तो मैक्रोफाइट्स जो हैं वो आकार में बड़े होते हैं, इसलिए इनको मैक्रोफाइट्स कह दिया जाता है। अब जल में जो है आपने कई पौधों को तैरते हुए देखा होगा, कई पौधों को आपने उसमें स्थिर देखा होगा कि वहीं पर आ, मतलब जड़ों से वो अटके रहते हैं, भूमि से जुड़े रहते हैं, या फिर कुछ ऐसे पौधे होते हैं आधे पानी में रहते हैं, आधे आ, पानी के अंदर रहते हैं, आधे ऊपर रहते हैं। तो इस तरीके से वहाँ पर जो पाए जाने वाले जो पौधे हैं उनके कुछ एग्जाम्पल्स की हम बात कर लेते हैं, ताकि आपके पास जब ये क्वेश्चन आता है कि पॉन्ड इकोसिस्टम का आप डायग्रामेटिकली या आंसर लिखिए तो आप कैसे उसके एबायोटिक और बायोटिक घटक को लिख पाएँ। ध्यान देने वाली बात क्या होती है कि आपको जब अलग-अलग सिस्टम की बात की जाती है, अलग-अलग इकोसिस्टम की बात की जाती है, तो वहाँ पर बायोटिक और एबायोटिक में थोड़ा सा चेंजेस होता है, लेकिन बायोटिक में काफ़ी सारा चेंजेस रहता है। वहाँ के जीव जंतु, पेड़ पौधे अलग होते हैं। अगर हम फॉरेस्ट की बात कर रहे थे तो वहाँ बड़े-बड़े पौधे थे, लेकिन अभी हम यहाँ जल की बात कर रहे हैं तो वहाँ उसके अनुसार जल में रहने वाले यानी एक्वेटिक प्लांट्स की ही बात करेंगे। अगर आपको पॉन्ड का इकोसिस्टम आ रहा है, आप वहाँ बरगद पीपल लिख देंगे तो गलत हो जाएगा। और वहाँ यदि कंज्यूमर की जो उपभोक्ता की बात आ रही है तो उसके अनुसार नहीं लिखेंगे। तो इसलिए कहा जाता है कि हर एक इकोसिस्टम में बायोटिक कंपोनेंट कौन-कौन से होंगे ये हमें ध्यान देना पड़ता है। तो अब हम यहाँ पर प्रोड्यूसर की बात कर रहे थे, तो प्रोड्यूसर में जो है कुछ एग्जांपल्स हम जैसे देख रहे थे हाइड्रिला। आप याद करिए हाइड्रिला प्लांट को आप किस में यूज़ करते हैं, आपने टेंथ में यूज़ किया होगा। आ, ये प्रकाश संश्लेषण का जब हम एक्सपेरिमेंट करते हैं फोटोसिंथेसिस वाला कि उसमें ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है, तो हम ये हाइड्रल प्लांट ही लेते हैं। क्यों एक्वेटिक प्लांट लेते हैं? क्योंकि इसमें जो है आ, कहना चाहिए कि बहुत जल्दी जो है ऑक्सीजन गैस रिलीज होती है। और है सेजिटेरिया एक एग्जाम्पल है, यूट्रिकुलेरिया एग्जाम्पल है, आइकॉर्निया है, एजोला है, ट्रैपा है। ट्रैपा याद करिए क्या है, सिंघाड़ा। सिंघाड़ा आप खाते हैं तो ट्रैपा भी कहाँ मिलेगा आपको? पॉन्ड में। टाइफा है, साल्विनिया है और निम्फिया है। तो ये हमने कुछ एग्जाम्पल्स बात की मैक्रोफाइट्स की। अब हम बात करते हैं इसके दूसरा जो प्रकार है, यानी कि ये मैक्रोफाइट्स था, ये आकार में बड़े थे, अब छोटे भी होते हैं। छोटे क्या हैं उनको हम कहते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स। तो फाइटोप्लैंक्टन्स भी जो हैं या तो फ्लोटिंग होंगे या सबमर्ज्ड होंगे। फ्लोटिंग माने फ्लोट करने वाले होंगे या एकदम तली में, तालाब की तली में जो है वहाँ पर भी ये पाए जाते हैं। तो उसमें भी दो कैटेगरीज हैं, एक है बेंथोज हैं, फिलामेंटस एल्गी हैं। फिलामेंटस एल्गी में जो है स्पाइरोगाइरा आपने नाम सुना है, जिग्नीमिया है, उडोगोनियम है, यूलोथ्रिक्स है। तो ये एग्जाम्पल है हमारे फिलामेंटस एल्गी के। और यूनिसेलुलर एल्गी भी होते हैं, इसमें एक एग्जांपल क्लेमाइडोमोनास, आप इसका पिक्चर बहुत अपने एग्जांपल में बनाते होंगे कि यूनिसेलुलर जो ऑर्गेनिज्म है उसमें क्लेमाइडोमोनास भी आता है, क्लेमाइडोमोनास क्लोरेला। और कॉलोनियल एल्गी भी होते हैं, उसके एग्जाम्पल्स है वॉलवॉक्स है और पेंडोरिना। तो ये हमारे हैं फाइटोप्लैंक्टन्स। अब फाइटोप्लैंक्टन्स ये हमारे प्रोड्यूसर हो गए, यानी ये क्या करेंगे, अपना भोजन स्वयं बनाएंगे और प्रकाश संश्लेषण की सहायता से, यानी पानी में जो कार्बन डाइऑक्साइड घुली हुई है और वहाँ एलिमेंट्स भी, जैसे हमने अभी बात की थी ना, अकार्बनिक तत्व भी घुले हुए हैं और सूर्य की रोशनी से ये अब भोजन बनाते हैं। अब इनके भोजन, बने हुए भोजन पर अब दूसरे उपभोक्ता जो है वो निर्भर करते हैं। तो वो उपभोक्ता कौन-कौन से हैं उसको भी हम देख लेते हैं। अब हम प्राथमिक उपभोक्ता की बात करते हैं। तो प्राथमिक उपभोक्ता में पहले होते हैं बेंथोस, यानी जल की सतह के नीचे तली में जो पाए जाते हैं उनको कहते हैं बेंथोस। ये बेंथोस जो है या तो जीवित आश्रित जो जीवित पौधे हैं उन पर डिपेंडेंट रहते हैं, या फिर कोई पौधा मृत हो गया तो उस मृत के अवशेष पर भी वो निर्भर करते हैं। इनको डेट्रीवोर्स कहते हैं। डेट्रीवोर्स में आते हैं स्नेल्स आते हैं, आप घोंगे जानते हैं, और अर्थवर्म हैं और क्रैब्स हैं। इसके बाद है जू प्लैंक्टन्स। जू प्लैंक्टन्स जो है ये फ्लोटिंग में अगर हम इनके एक एग्जांपल की बात करते हैं तो युगलिना आता है और दूसरा है साइक्लोप्स हैं। और ये हमारे हो गए प्राथमिक उपभोक्ता। ये कैसे होंगे, शाकाहारी होंगे। ये शाकाहारी जो है उत्पादक पर डिपेंडेंट है। उत्पादक यानी पौधे जो भोजन बनाते हैं, जो भी उसकी पत्तियां हैं या जड़ें हैं या जो भी और उसके भाग हैं, उनसे, उन पर ये डिपेंडेंट रहते हैं, निर्भर करते हैं। अब द्वितीयक उपभोक्ता क्या करेंगे, ये द्वितीयक उपभोक्ता प्राथमिक उपभोक्ता पर अपने भोजन के लिए आश्रित रहेंगे। तो अब द्वितीयक उपभोक्ता के एग्जाम्पल कौन-कौन से हो सकते हैं, तो कुछ कीट हैं, कीट में बीटल्स आते हैं और छोटी फिशेस होती हैं जो इन जू प्लैंक्टन्स को खाती हैं। अब ये हो गए हमारे सेकेंडरी कंज्यूमर। अब हम टर्सरी कंज्यूमर की बात करते हैं जो टॉप कंज्यूमर हैं।
यहाँ पर अगर पॉन्ड इकोसिस्टम की बात करें तो यहाँ की जो फूड चेन जिसकी हम आगे बात करेंगे, फूड चेन ज़्यादा लंबी नहीं होती है। तो सेकेंडरी कंज्यूमर के बाद आते हैं टॉप कंज्यूमर यानी टर्शरी कंज्यूमर, जिसमें बड़ी बड़ी फिशेस आ सकती हैं, सांप हैं, पानी में रहने वाले ऐसे सांप, टर्टल हैं, तो ये होंगे टर्शरी कंज्यूमर जो सेकेंडरी कंज्यूमर पर डिपेंडेंट रहते हैं। अब यहाँ पर हम बात करेंगे तीसरा इसका पार्ट अपघटक की। अपघटक यानी डिकम्पोजर्स हैं। डिकम्पोजर्स की बात हमने पहले भी की थी, फॉरेस्ट इकोसिस्टम में बात की थी। तो जो घटक होते हैं ऑलमोस्ट सभी तरह के इकोसिस्टम में लगभग एक ही समान होते हैं। जैसे हमने एग्जांपल बैक्टीरिया की बात की थी, फंजाई की बात की थी। फंजाई में राइजोपस है, राइजोपस है, एक्टिनोमाइसिटिस है, क्लेडोस्पोरम है, ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं, सेप्रिलेग्निया है, ये कुछ एग्जाम्पल्स फंगस के हैं जो ये अपघटन का काम करते हैं। अपघटन किसका करेंगे? जो मृत अवशेष पदार्थ है, कोई जीव मर गया है उसके बाद, या अगर हम पत्ती की बात करते हैं, जैसे पेड़ों के से पत्तियां गिरती हैं, नीचे ज़मीन पर गिरती हैं, तो उसका भी अपघटन होने लगता है। हम जो फ्रूट फल्स खाते हैं उनके छिलके हम बाहर रख देते हैं, उनका भी अपघटन होने लगता है। तो हम अपघटन की प्रक्रिया को एक अच्छे तरीके से उसको समझने का प्रयास करेंगे। लेकिन अभी हम यहाँ पर जो जिस मैनर में बात कर रहे हैं कि पॉन्ड के इकोसिस्टम में कौन-कौन से घटक हैं, उनको हमको कैसे प्रेजेंट करना है अपने आंसर में यदि आता है, या कैसे हमें पढ़ना है, तो अभी हम केवल उसकी बात कर रहे हैं। हमें केवल अभी उसका नाम लिखना है कि कौन-कौन से अपघटक जो हैं ये अपघटन की प्रक्रिया को पूरा कर रहे हैं। तो अभी हमने तीन तरह के इकोसिस्टम की बात कर ली। एक आपका फॉरेस्ट इकोसिस्टम था, ग्रासलैंड का था, घास का पारितंत्र था, और एक हमने बात की तालाब के इकोसिस्टम की। बच्चों, अब एक नई टर्मिनोलॉजी की बात करते हैं जिसको आपने पहले नहीं सुना होगा। ये है प्रोडक्टिविटी की बात कर रहे हैं हम, प्रोडक्ट ECOSYSTEM प्रोडक्टिविटी। प्रोडक्टिविटी मतलब जो उत्पादक हैं यानी प्रोड्यूसर हैं, वो कितना उत्पादन करते हैं और कितना वो अपने लिए उपयोग करते हैं। इसके बाद जो बचा हुआ बायोमास रहता है वो आगे की श्रृंखला में कैसे ट्रांसफ़र होता है, इसकी बात करते हैं। तो ये टर्मिनोलॉजी में हम यह बात कर रहे हैं प्रोडक्टिविटी की। तो इकाई समय में उपस्थित अजैविक जो पदार्थ रहते हैं उनको स्टैंडिंग स्टेट कहते हैं। इसी प्रकार इकाई समय में एक जीव अथवा समुदाय के द्वारा संश्लेषित जो कार्बनिक पदार्थ हैं यानी जो प्रोड्यूसर हैं, एक इकाई समय में वो कितना पदार्थ का बना रहे हैं, उत्पादन कर रहे हैं, यही प्रोडक्टिविटी है। और इसी प्रोडक्टिविटी को उत्पादन की दर कहते हैं यानी प्रोडक्टिविटी रेट कहते हैं। अब इसकी बात कर रहे हैं आगे, तो ये जो है प्राइमरी उत्पादकता, सेकेंडरी उत्पादकता यानी सेकेंडरी प्रोडक्टिविटी कहलाता है। आगे भी और हम बात करेंगे। तो प्राइमरी प्रोडक्टिविटी क्या है? प्राइमरी प्रोडक्टिविटी जो है उत्पादकों के द्वारा प्रोड्यूसर्स के द्वारा फोटोसिंथेसिस प्रोसेस और एक कीमोसिंथेसिस प्रोसेस होती है। तो इन दोनों प्रोसेस के द्वारा जो भी उत्पादन यानी कार्बनिक पदार्थों का उत्पादन किया जा रहा है तो ये प्रोडक्टिविटी रेट कहलाता है। इसको जो है ग्रॉस एसिमिलेशन भी कहते हैं, सकल प्राइमरी प्रोडक्टिविटी भी कहते हैं, यानी ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी भी कहते हैं। और इसमें जो है आपका टोटल एसिमिलेशन कहलाता है, ग्रॉस एसिमिलेशन। और इसमें जो है श्वसन के समय जो कार्बनिक पदार्थों का उपयोग किया गया वो भी इसमें शामिल होता है। इसको किसी इकाई दर से भी प्रेजेंट करते हैं, जैसे इस आ, क्या इसको कैसे प्रेजेंट किया जाता है, जैसे आप देख रहे हो सी एच एल देख रहे हो, ये मतलब क्लोरोफिल है, ऑब्लिक ग्राम है, मतलब by gram per gram per day per dry weight per unit area. इसको हम फिर से देखते हैं, chlorophyll per gram per dry weight और पर यूनिट एरिया। तो क्लोरोफिल आप जानते हो जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करते हैं, अब उसका ग्राम माने उसकी साइज की बात कर ली, ड्राई वेट की बात कर ली यानी उसका कितना उसका वेट है, यूनिट एरिया की बात कर ली, तो इसमें जो है किस तरीके से प्रोडक्शन हो रहा है ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस का, तो ये जो है प्रोडक्टिविटी कहलाता है। अब ये हमने बात की ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी की बात की, जिसमें आपका टोटल एसिमिलेशन आ रहा है, टोटल प्रोडक्शन आ रहा है। अब हम बात कर रहे हैं नेट प्राइमरी प्रोडक्शन की, प्रोडक्टिविटी की। तो नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी जो है, जो टोटल बनी उसमें रेस्पिरेशन को हटा दिया जाए, यानी श्वसन में आप जानते हो कार्बनिक पदार्थों का उपयोग होता है, ग्लूकोज होता है, अमीनो एसिड होता है, लिपिड होता है, ये सब का यूज़ होता है। इसके द्वारा ही तो ऑक्सीजन की क्रिया करके ऑक्सीडेशन प्रोसेस होके एनर्जी मिलती है, कार्बन डाइऑक्साइड, पानी और एनर्जी मिलती है। तो इस तरीके से तो इसमें जो है रेस्पिरेशन प्रोसेस को हटा दिया गया, तो जो बचता है वो एनपीपी कहलाता है, यानी कि नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कहलाता है। और इसके बाद एक और आता है सेकेंडरी जो है प्राइमरी प्रोडक्टिविटी कहलाता है। तो सेकेंडरी का मतलब क्या है कि ये प्रोड्यूसर को कंज्यूमर लेवल पर जितना उपयोग किया गया, अब मतलब प्लांट के प्रोडक्ट को कौन खाएगा, प्राइमरी कंज्यूमर खाएगा। प्राइमरी कंज्यूमर कौन से होते हैं, हर्बीवोरस होते हैं। तो वो उन्होंने उसको उपयोग किया, कितना उपयोग करते हैं और कितना उनके बॉडी में स्टोर होता है, इसको हम लोग एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। तो यदि हमने बात कर रहे हैं कि ये जीपीपी और एनपीपी क्या है, तो इसको पहले एक एग्जाम्पल से देखते हैं। तो जैसे आप ये देख रहे हो, ये एक प्रोसेस के थ्रू या एक फ्लो डायग्राम के थ्रू जो है बताया गया है। आप देख रहे हो सोलार एनर्जी, सोलार एनर्जी को क्यों, कौन यूज़ कर रहा है? प्लांट कर रहे हैं। आप जानते हो सोलार एनर्जी को यानी क्लोरोफिल एब्जॉर्ब करता है और उसको फिर केमिकल एनर्जी में बदल दिया जाता है, जो कि कार्बोहाइड्रेट्स है, प्रोटीन है, फैट है, लिपिड है। अब आप ये देख रहे हो प्लांट ने जो बनाया फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के दौरान वो क्या हो गया? जीपीपी हो गया, ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी हो गया, प्राथमिक जिसको कह रहे हैं हम, पी माने यहाँ प्राइमरी यानी प्राथमिक की बात हो रही है। इसके बाद प्लांट जो है वो अपने लिए यूज़ कर रहा है, यानी एनर्जी यूज्ड फॉर अपने रेस्पिरेशन के लिए, सेलुलर रेस्पिरेशन के लिए, अपने उसको जीवित रहने के लिए भी उसको एनर्जी चाहिए, तो वो एनर्जी कहाँ से मिलेगी? कार्बनिक पदार्थों से मिलेगी। फिर जो बच जा रहा है सेकेंड आप देख रहे हो energy stored at biomass, as a biomass, मतलब बायोमास के रूप में जो एनर्जी स्टोर्ड हो गई तो वो होता है एनपीपी। तो एनपीपी आपको समझ में आ गया होगा। एनपीपी जो है वो जीपीपी को माइनस करेंगे, आर आर उसमें से माइनस कर देंगे तो वो एनपीपी निकल आएगा। और एक और एग्जांपल आप देख रहे हो, यहाँ लीफ बनी हुई है, लीफ में यदि एग्जांपल आप देख रहे हो खास लिखा हुआ है जूल, 300 जूल, तो 300 जूल क्या हुआ? जीपीपी बना, मतलब ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी बना। अब ग्रॉस जो है वो 300 है, 300 को आप देख रहे हो दो भागों में बढ़ गया, एक आपको दिख रहा है नेट, नेट माने जो बच गया एज ए बायोमास 200 जूल है, और अपने खुद के लिए उसको कितना यूज़ करना पड़ा? 100। तो 100 जूल उसने अपने लिए यूज़ किया, वाइटल एक्टिविटीज़ जो हो रही हैं बॉडी में उसके लिए उसने उसको यूज़ किया, और 200 जूल जो है एज ए बायोमास उसकी बॉडी में प्रेजेंट रहा है, यानी स्टोर हो गया। अब इस 200 जूल को आप नेक्स्ट वाले में देख रहे हैं कि एक ग्रॉस हॉपर दिखाया गया है, ग्रॉस हॉपर खा रहा है उस पत्ती को, तो वो उसके पास 200 जूल जो है उसके पास आ गया। पत्ती में जो बायोमास जो था वो 200 जूल था, एनपीपी था। अब उसको उसने ग्रॉस हॉपर ने यूज़ किया। ग्रॉस हॉपर में भी क्या होगा, टिश्यू बनेंगे। अब देख रहे हो इसमें भी आ, आ, कुछ फेसेस के रूप में यानी अपशिष्ट पदार्थों के रूप में वेस्ट चला जाता है, 100 जूल देख रहे हो। बाकी आप देख रहे हो रेस्पिरेशन में आप देख रहे हो कुछ पॉइंट, कुछ पॉइंट आप देख रहे हो टिश्यू बनने में। तो इस तरह से आप अभी जब आ, हम एनर्जी फ्लो की बात करेंगे तो आप देखेंगे कि धीरे-धीरे कैसे एनर्जी जो है लास्ट लेवल तक बहुत कम हो जाएगी। तो ये कुछ टर्मिनोलॉजी की बात की। अब हम नेट कम्युनिटी प्रोडक्टिविटी की बात करते हैं।
जो नेट कम्युनिटी प्रोडक्टिविटी क्या होगी, आप देख रहे हो एनपीपी यानी net primary production minus plant biomass used by consumer, यानी प्लांट का बायोमास जो है किसके द्वारा खाया गया, कंज्यूमर के द्वारा खाया गया, जिसको हमने अभी एक ग्रास हॉपर के एग्जाम्पल्स के थ्रू समझा। अब हम बात करते हैं कि विटेकर ने जो है 1970 में बताया था कि सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्शन रेट है यानी उत्पादकता दर जो है वो कौन से प्लांट्स देते हैं। तो उन्होंने जो भी स्टडी की या रिसर्च किया उसके आधार पर बताया कि जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है यानी उष्णकटिबंधीय जो वन है या वो वाले एरिया हैं उनके द्वारा जो है ये प्रोडक्शन रेट जो है सबसे ज़्यादा होता है, या कहना चाहिए औरों से ये दुगुना रहता है। तो वो मेज़रमेंट क्या था उसको भी हम देख लेते हैं ताकि हमें ये समझ में आ जाएगा कि कैसे वो दुगना है। तो ट्रॉपिकल रेस्ट, फॉरेस्ट वालों की जब उन्होंने रिसर्च किया तो उन्होंने देखा कि 18 into ten to the power six kilo calorie जो है उनका वो उत्पादक दर था। और यदि हम टेम्परेट की बात करते हैं तो 10.5 point five into ten to the power six kilo calorie है। और यदि कॉनिफेरस फॉरेस्ट के बात करते हैं तो वो आप देख रहे हो बहुत कम है, 4.3 point three into ten to the power six kilo calorie है। तो इस तरह से आप देख रहे हो कि eighteen point eighteen into sixteen point six जो है वो जस्ट 10 के डबल, नियर अबाउट डबल है। और यदि उन्होंने पर ईयर के हिसाब से जो कैलकुलेशन किया उसको भी उन्होंने बताया था, तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट का जो प्रोडक्शन रेट है वो आप देख रहे हो 1000 से 3000 ग्राम, आप देख रहे हो कैसे यूनिट में लिखा हुआ है, ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर ईयर, यानी एक ईयर में उसके मीटर स्क्वायर की, की बात करते हैं। और फिर हम बात करते हैं उसके ग्राम के हिसाब से, तो 1000 से 3000 ग्राम पर मीटर पर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर पर ईयर, ये उसका प्रोडक्शन रेट है। और टेम्परेट की बात करें तो 600 से 2500 दिख रहा है आपको, एंड ट्रॉपिकल की बात करते हैं तो ये 2300 ग्राम पर मीटर स्क्वायर पर ईयर की बात हो रही है। तो इस तरीके से कैलकुलेशन भी यदि आप अपने आंसर में लिखते हैं और बताते हैं तो ये आपका जो है आंसर बहुत अच्छा बन जाता है। ये जाना जाता है कि आप डेप्थ में उसके नॉलेज को रख रहे हैं, उसकी जानकारी आपके पास है कि किस तरीके से प्रोडक्शन रेट होता है, और यदि आप उसके कैलकुलेशन की बात करेंगे तो अच्छा होगा।